हेलो दोस्तों, jc academy के हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिस तरह से आप भाई यहाँ पे जानते हैं कि कुछ बच्चों के आरआरबी के जो हमारा पीओ है उसके प्रीलिम्स हो चुके हैं, कुछ के अभी डाउन the line basically चल रहे हैं, और लेकिन बहुत ही जल्द हमारे पास आरआरबी पीओ मेंस का भी यहाँ पर पेपर आने वाला है। और जब हम लोग बैंकिंग एग्जाम्स की यहाँ पर बात करते हैं तो इंग्लिश का सेक्शन सबसे ज्यादा हमारे पास यहाँ पर जरूरी हो जाता है। तो इंग्लिश के सेक्शन में किस तरह से आप अच्छा स्कोर करें, कौन-कौन से मेन टॉपिक्स हैं, क्या पीछे के उसके कॉन्सेप्ट्स होना चाहिए, ये सभी चीजों को मैं आपके पास में आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। दोस्तों आज जिस पर्टिकुलर चीज का मैं यहाँ पे डिस्कशन करूंगा वो प्रीवियस ईयर के पैटर्न पे बेस्ड हमारा पैरा जंबल एक होगा, ठीक है ना। दोस्तों यहां पर मैं क्या करने वाला हूं, जो इसके पीछे के हिडन कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो भी मैं आपको यहां पर बताऊंगा, और ताकि जो आपकी प्रैक्टिस यहां पर होगी ना, सबसे बड़ी बात है वो टोटली एग्जाम ओरिएंटेड होगी। चलें दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम चैनल से खुद को नहीं जोड़ा है तो फटाफट से आप खुद को मेरे टेलीग्राम चैनल से जोड़ लीजिएगा। उसके आपको तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट फायदे यहां पर होने वाले हैं, क्योंकि जब कभी भी बैंकिंग एग्जाम्स की बात आती है ना, तो ये जो वोकैब होता है, वोकैब वाला पोर्शन ये स्टूडेंट्स के लिए हवा होता है, बहुत ज्यादा डरावनी चीज हो जाती है क्योंकि इसके सही सोर्सेज अवेलेबल नहीं होते। तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको रोज एक फ्री वोकैब की पीडीएफ दोस्तों प्रोवाइड करता हूं, जहां पर जितने भी करंट अफेयर्स और एडिटोरियल से छांट के बेसिकली जो शब्द हम लोग यहाँ पर लेकर के आते हैं जो कि एग्जाम रेलेवेंट है, वो सारे के सारे हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ जो अभी आपके misspelled words, idioms and phrases, phrasal verbs, ये सारी चीजें भी अब आने लगी हैं, तो इसका भी पूरा ध्यान इन पर्टिकुलर वोकैब की पीडीएफ्स में रखा जाता है। आप अपने डाउट्स भी इस पर्टिकुलर चैनल के माध्यम से सॉल्व कर सकते हैं, मेरे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, और जितनी भी एग्जाम रेलेवेंट इंफॉर्मेशन है वो भी आपको बेसिकली इस पर्टिकुलर चैनल पे मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आप किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो या तो आप उसे हमारी प्लेलिस्ट में देख लें, क्योंकि काफी अच्छा कंटेंट और काफी अच्छे लेवल पे कंटेंट वहां पे डिस्कस किया गया है। अदरवाइज आप हमें कमेंट सेक्शन में भी उसको लिख सकते हैं। चलें दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले ये एक पर्टिकुलर एक स्ट्रिप है जो आपके सामने वहां पर खुल करके आई है। दोस्तों ये स्ट्रिप सिर्फ एक रिवीजन है, क्योंकि इस टाइप की काफी सारी चीजें मैं पहले वीडियोस में करा चुका हूं, आप उसे देख सकते हैं प्लेलिस्ट के माध्यम से। दोस्तों जब कभी भी कोई टेक्स्ट या पैराग्राफ होता है उसको लिखने का तरीका क्या होता है मैं आपको बता चुका हूं कि भाई सबसे पहले मेन आइडिया लिखा जाता है, फिर उसके डिटेल्स और रीजन लिखे जाते हैं, फिर फैक्ट्स, एग्जाम्पल्स या स्टोरीज बताई जाती हैं, then concluding point या रिजल्ट बताया जाता है। इस चीज को मैं आपको यहां पर बता रहा हूं क्योंकि इससे ना सिर्फ आपको इसमें हेल्प मिलेगी parajumbles में, इस पर्टिकुलर चीज से आपको Cloze Test और खासकर Reading Comprehension में बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। चलें दोस्तों, अब मैं यहां पर आगे बढ़ रहा हूं उसी पर्टिकुलर पैटर्न पे बेस्ड जो पहले कभी पेपर में आ चुका है, उस पे बेस्ड मैं यहां पर एक प्रॉब्लम ले रहा हूं। कोशिश मैंने ये करी है कि इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को मैं एग्जाम ओरिएंटेड बना सकूं, करंट अफेयर से कोई ना कोई टॉपिक लेकर के मैं चीजें यहां पर आपके सामने रख सकूं। चलिए दोस्तों डायरेक्शंस में फटाफट से यहाँ पे रीड कर देता हूं। A set of sentences is given below which when properly sequenced form a coherent paragraph. Sentence 1 is given as the first sentence in the set. Arrange the remaining sentences in the correct sequence and answer the questions that follow. तो यहां पर बेसिकली दोस्तों आपके पास है क्या, यहां पर आपके पास बेसिकली एक ये पैराजम्बल गिवन है जहां पर वो ये बोल रहा है कि भाई जो पहला वाला सेंटेंस है ना ये फर्स्ट सेंटेंस है, ठीक है ना, और ये यहां पर फिक्स है, बाकी सारे के सारे आपको क्या करने हैं, प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करने हैं। चलिए दोस्तों अब आप यहां पे देखें, इसको करने का तरीका मैंने आपको किस तरह से बताया कि सबसे पहले स्किमिंग कर लिया करो। स्किमिंग करने का मतलब क्या होता है, क्विक रीडिंग आप कर लें तो आपको इसका पूरा का पूरा एक कॉन्टेक्स्ट बेसिकली समझ में आ जाता है। पहला यहां पे क्या लिखा है, Iran buys basmati rice, sugar and its products from India as well as various chemicals, bracket में एग्रो लिखा है, and petroleum products. In addition to this deal, India and Iran have reached agreement on the expansion of several industries, sorry, industrial facilities at Chabahar port. The work is to be undertaken mainly by Indian entities. Substantial expansions in the volume of this business are also likely, likely मतलब ऐसा होना है, despite earlier tensions over delayed payments for oil by India. Next यहां पर आइए, another substantial deal is the one under preparation for India to have operating rights in the Farzad gas field, which lies within Iranian waters in the Persian Gulf. The Indian government has taken steps to reassure Indian insurers in the public and private sectors as well as banks over the risk they might take in handling Iranian money while the US sanctions regime remains in force. दोस्तों सबसे पहले इसको हमने स्किम कर लिया तो हमको ये पता चला कि कहीं ना कहीं जो है तो इंडिया और ईरान और जो इसके बीच के रिलेशनशिप्स हैं और वो किस तरह बनाए जाते हैं, किन किन पर्टिकुलर चीजों की वजह से रिलेशनशिप्स चल रहे हैं, ये सारी की सारी बातें यहाँ पर करी जा रही हैं। अब पहले हमने आपको ये भी बताया है कि भाई हर पर्टिकुलर जब आप सेंटेंस से किसी, जब आप किसी पैराजम्बल के किसी पार्ट को पढ़ते हो तो उसका जो कॉन्टेक्स्ट है प्लस जो उसमें Connectors वगैरह का इस्तेमाल किया गया है उसको एक बार आपको वहां पर पहचानना होता है कि भाई पैराग्राफ जो पैराजम्बल है वो किसी पैराग्राफ को आपको यहां पर बेसिकली क्या करा, ब्रेक करके दे दिया गया है, थीम आपको उसकी समझ में आ गई। फिर मैंने आपको यह भी बताया हुआ है कि भाई जितनी भी चीजें यहां पर ब्रेक करी होंगी उन सबकी एक मेन थीम भी होती है, ठीक है ना, एक पूरी सेंट्रल थीम होती है जो एक पर्टिकुलर पैराग्राफ की होती है, फिर हर पर्टिकुलर जो पार्ट वहां पे दिया है उसकी मेन थीम भी होती है या इसको मेन आइडिया भी आप बोल सकते हैं। तो फटाफट से एक एक यहां पर करके मैं यहां पर मूव कर रहा हूं। पहला वाला जो सेंटेंस यहां पे दोस्तों लिखा हुआ है, पहला वाला सेंटेंस वो क्या बोल रहा है कि भाई ऑयल जो है ना, ऑयल बेसिकली आपके पास एक कमोडिटी है, ठीक है ना, जिसकी वजह से क्या होता है, ऑयल एक बेसिकली एक ऐसी कमोडिटी है जिसकी वजह से इंडिया और ईरान के बीच में बेसिकली क्या है, एक रिलेशनशिप है। यह बात आपको यहां पर समझना है।
ठीक है ना। और वो यहाँ पर ये बोल रहा है कि भाई ऑयल एक सबसे बड़ा कारण है कि भाई इतने लंबे समय से इंडिया और ईरान की जो है तो रिलेशनशिप यहाँ पर चली आ रही है। अब आप यहां पर देखें दोस्तों, अब इसके बाद का हमारे पास बेसिकली स्टेटमेंट क्या होना चाहिए, ये तो हमारे पास पहला स्टेटमेंट हो गया, ठीक है ना। फिर मैं यहां पर लिख रहा हूं, दूसरा मैं बेसिकली क्या लूंगा, तीसरा मैं यहां पर क्या लूंगा, चौथा मैं यहां पर क्या लूंगा, पांचवा मैं यहां पर क्या लूंगा और सिक्स्थ वाला मैं स्टेटमेंट यहां पर क्या लूंगा। पहला वाला मेरे पास यहां पर डन हो गया, जहां पर उसने ये बताया कि भाई जो ऑयल है वो एक एसेंशियल आपके पास एक कमोडिटी है जिसकी वजह से काफी लंबे समय से इंडिया और ईरान की जो रिलेशनशिप है वो काफी लंबे समय से चल रही है और बेसिकली आगे भी चलती रहेगी। नेक्स्ट हमारे पास क्या होना चाहिए, नेक्स्ट अगर आप यहां पर देखें तो मैं यहां पर बेसिकली ले रहा हूं जो मेरे पास सेकंड स्टेटमेंट होना चाहिए वो मेरे पास होना चाहिए पी। पी वाला स्टेटमेंट मेरे पास सेकंड स्टेटमेंट क्यों होना चाहिए, क्योंकि आप यहां पे देखें बेसिकली क्या लिखा है, यहां पे लिखा है Iran buys basmati rice, sugar and its products from India as well as various chemicals and petroleum products. तो वो यहां पर क्या बता रहा है, उसने तो यहां पर यह बताया कि भाई जो राइस, जो बेसिकली ऑयल है, ऑयल एक एसेंशियल कमोडिटीज है। अब वो यहां पर क्या बोल रहा है, भाई किसी पर्टिकुलर कमोडिटी की वजह से रिलेशनशिप बेसिकली अच्छे हो रहे हैं, ऐसा वो यहां पर कहना चाह रहा है। फिर यहां पर वो क्या बता रहा है, यहां पर वो दूसरी चीजें बताने का प्रयास कर रहा है, ठीक है ना। वो यहां पर ये बता रहा है कि कुछ अदर चीजें भी आपके पास हैं, जैसे भाई यहां पर आपके पास राइस है, यहां पर आपके पास शुगर है, ठीक है ना, और कुछ शुगर के आपके पास प्रोडक्ट्स हैं, जिसकी वजह से रिलेशनशिप जो है तो और बेसिकली क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है। तो यहां पर उसने बता दिया कि भाई ऑयल सबसे बड़ा कारण है, ठीक है ना, आपसी संबंधों का। इसके अलावा राइस भी है, शुगर भी है और शुगर के प्रोडक्ट्स भी हैं, तो पी यहां पर आ गया। अब इसके बाद आप यहां पर देखें, ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि सबसे पहले आप यहां पे देखो पहला स्टेटमेंट तो आप चेंज कर नहीं सकते थे, जो पी वाला स्टेटमेंट है वो पहले वाले की ही कंटिन्यूएशन है, ठीक है ना। पी वाला जो स्टेटमेंट है वो पहले वाले की ही कंटिन्यूएशन है, वो ये बता रहा है कि भाई ये तो है ही, इसके अलावा ये ये भी है। नेक्स्ट मैं जो यहां पे ले रहा हूं दोस्तों, नेक्स्ट वाला जो स्टेटमेंट जो हमारा थर्ड वाला होगा उसको मैं बोल रहा हूं कि आर वाला स्टेटमेंट मेरे पास थर्ड वाला स्टेटमेंट होगा। क्या लिखा हुआ है, substantial expansions in the volume of this business, अच्छा, are also likely despite earlier tensions over delayed payment for oil by India. अब आप यहां पर ये देखो, वो यहां पर क्या बोल रहा है, substantial expansions in the volume of this business are also likely. अब वो यहां पर क्या बोल रहा है कि जो भी बिजनेस हो रहा है उसका एक्सपेंशन क्या है, उसका जो एक्सपेंशन है वो आगे चल के बेसिकली क्या है, पॉसिबल है, ठीक है ना। जो ये बेसिकली एक्सपेंशन हो रहा है ये और भी ज्यादा एक्सपेंड हो सकता है, ठीक है ना, डिस्पाइट किस चीज के, earlier tensions over delayed payments for oil by India.
अब यहाँ पे देखिए पहले के बाद में दूसरा क्यों आया, अब हमारे पास सॉरी पहले के बाद में पी क्यों आया और पी के बाद में अब आर क्यों आएगा। अब थोड़ा सा और क्लैरिटी मैं आपको देता हूं। पहले में उसने बताया कि भाई ऑयल है, फिर यहां पर क्या हो रहा, फिर उसने बिजनेस को देखिए एक्सपेंड करता हुआ दिखाया है। क्या राइस भी आपके पास है, शुगर भी आपके पास है और आपके पास उसके प्रोडक्ट्स भी है। फिर जो आर वाला है, आर वाले में वो ये बोल रहा है कि भाई ये एक्सपेंशन हो रहा है और ये आगे और भी एक्सपेंड कर सकता है, ठीक है ना। तो भाई आपको अब ये चीज समझ में आ रही होगी भाई पी में ऑयल के बारे में बताया, फिर दूसरे वाले में क्या किया है भाई एक्सपेंशन दिखाया कि एक्सपेंशन किन किन चीजों में हुआ है ऑयल के अलावा भी। फिर आर में क्या बोल रहा है कि ये जो एक्सपेंशन हुआ है, ये एक्सपेंशन, तो पहले एक्सपेंशन आपको दिखाना पड़ेगा। फिर वो क्या बोल रहा है ये एक्सपेंशन और भी आगे बढ़ सकता है, ठीक है ना। इसलिए यहां पर आर आया क्योंकि वो क्या बोल रहा है ये एक्सपेंशन और भी बढ़ेगा। कौन सा एक्सपेंशन, तो वो एक्सपेंशन आपने बेसिकली कहां बता दिया, आर में। अब मैं आता हूं कि भाई हमारे पास फोर्थ वाला बेसिकली कौन सा होगा। दोस्तों फोर्थ वाला जो मेरे पास यहां पर स्टेटमेंट होगा ना, वो मैं यहां पर लिख रहा हूं एस लिख रहा हूं। एस में क्या लिखा है, another substantial deal is the one under preparation for India to have operating rights in the Farzad gas field which lies within Iranian waters in the Persian Gulf. वो यहां पर क्या बोल रहा है कि भाई यहां पर वो ये बोल रहा है कि another substantial deal is the one under preparation for India. अब उसने क्या बोला कि भाई एक्सपेंड हो सकते हैं और भी एक्सपेंड हो सकते हैं। अब और भी एक्सपेंड कैसे हो सकते हैं, ये उसका यहां पर उसने एग्जाम्पल दे दिया। देख रहे हो आप यहां पर, ये उसका यहां पर उसने एस में एग्जाम्पल दे दिया। जब मैंने प्रीवियस वाली स्लाइड में आपको बताया था कि भाई जो पॉइंट होता है ना, फिर उसके बाद रीजन या डिटेल्स वगैरह आते हैं, एग्जाम्पल्स वगैरह आते हैं, तो उसने इसके पहले क्या पॉइंट दिया था आर वाले में कि एक्सपेंड हो चुका है और एक्सपेंड हो चुका और एक्सपेंड हो सकता है, ठीक है ना। फिर अपने पॉइंट को सपोर्ट करने के लिए उसने वहां पर क्या दिया, एक आपको एग्जाम्पल दिया। देखो ये सब चीजें यहां पर हो रही हैं क्या कि भाई इंडिया जो है खुद को प्रिपेयर कर सकती है कहां पर काम करने के लिए, फरजाद गैस फील्ड में, क्योंकि पॉइंट के बाद रीजन आते हैं, ठीक है ना, फिर उसके बाद एग्जाम्पल्स या डिटेल्स आती हैं। रीजन तो उसने वहां पर नहीं दिया तो वो तो ऑप्शन वहां से एलिमिनेट हो गया। जो सबसे पहली वाली स्लाइड में मैंने आपको बताया है कि पैराग्राफ लिखने का तरीका क्या होता है, पहले आपका मेन आइडिया या पॉइंट आ गया, फिर रीजन आया, फिर डिटेल्स या फैक्ट्स आए। तो पॉइंट आपके पास क्या हो गया, और एक्सपेंड होना है, रीजन यहां पर है नहीं, तो अब क्या आएंगे, उसके डिटेल्स आएंगे जो कि एस में दिया हुआ है। अब दोस्तों यहां पर बेसिकली बात क्या है, पांचवां और छठवां आपके पास स्टेटमेंट बचा हुआ है। तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, अगर आप टी वाले पॉइंट को देखोगे ना, टी में यहां पर क्या लिखा है, the Indian government has taken steps to reassure Indian insurers in the public and private sectors as well as banks over the risk they might take in handling Iranian money while the US sanctions regime remains In force. तो यहां पर आप देखो, यहां पर वो एक तरीके से कंक्लूजन देने का प्रयास कर रहा है, कंक्लूजन देने का प्रयास कर रहा है, या बहुत अच्छी बात है, मैं यहां पर आपसे क्या बोल दूं, वो यहां पर एडवाइस देने का प्रयास कर रहा है। भाई कंक्लूजन हो गया या एडवाइस वगैरह कहां देते हो, पहली स्लाइड में देखिए, वो हम लोग हमेशा देते हैं लास्ट वाले पार्ट में। तो हमारे पास जो सिक्स्थ वाला बेसिकली ऑप्शन है दोस्तों, सिक्स्थ वाला आपके पास यहां पर पॉइंट बेसिकली क्या हो जाएगा, सिक्स्थ वाला जो हमारे पास पॉइंट है वो बेसिकली हमारे पास हो जाएगा टी। अब हमारे पास एक ही बचा हुआ है, कौन सा वाला, क्यू वाला, तो वो आप यहाँ पे रख सकते हो। वैसे भी क्यू हमारे पास फिफ्थ स्टेटमेंट क्यों होगा, क्यू में क्या लिखा है, in addition to this deal. भाई कौन सी डील की बात हो रही है, ये बात हो रही है जो डील उसने आपको कहां पर बताई है, जो डील उसने आपको बताई हुई है एस वाले पार्ट में, क्या, अनदर सब्सटेंशियल डील, ठीक है ना। तो इसके बाद ही तो वो लिख पाओगे क्या, in addition to this deal. वैसे भी यहां पर क्या लिखा हुआ है, दिस लिखा हुआ है। दोस्तों यहां पर डील के बारे में बात हो रही है, उसके पहले क्या लिख दिया, this deal. मैंने आपको बताया है दा का प्रयोग या दिस का प्रयोग आप तभी कर सकते हो किसी पर्टिकुलर चीज के लिए, जैसे यहाँ पे डील के बारे में बात करी गई है, जब उस पर्टिकुलर चीज के बारे में आप पहले से बता चुके हो, ठीक है ना। दोस्तों मैं आशा करता हूं ये आपको पर्टिकुलर सेशन काफी पसंद आया होगा, ठीक है ना। अगर पसंद आया तो आप इसको शेयर जरूर करें। दोस्तों इसी के साथ ये जो पर्टिकुलर हमारे पास एग्जाम का सीजन अभी यहाँ पे चल रहा है, मेंस के एग्जाम हमारे बिल्कुल डाउन the line है, इस पर्टिकुलर महीने के एंड में है, तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और आईबीपीएस, क्योंकि ये आरआरबी का आपके पास पेपर है और खासकर इंश्योरेंस की भी वैकेंसीज अब आएंगी, इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए इंग्लिश का खासकर एक इंग्लिश एडवांटेज के नाम से दोस्तों मैंने कोर्स डिजाइन किया है। वैसे तो इसकी कॉस्ट हमारे पास वन ट्रिपल नाइन है, लेकिन अगर आप taru फिफ्टी कोड अगर आप यहाँ पे यूज करते हो तो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। खास बात यह है थर्टी फाइव प्लस आवर्स का इसमें कंटेंट है, काफी सिस्टमेटिकली इसको बनाया गया तो आप आराम से खत्म भी कर सकते हैं। असाइनमेंट और लेक्चर पीडीएफ है, मीडियम बायलिंगुअल रखा गया है, एक हजार से ऊपर इसमें असाइनमेंट और प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं एक्सप्लेनेशन के साथ में, डाउट क्लासेस भी यहाँ पर रखी गई है। हमारा ये पर्टिकुलर कोर्स जो है वो दूसरों से किस तरह बेसिकली यहां पर अलग है वो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि भाई सबसे पहले तो सारी की सारी चीजें एग्जाम रेलेवेंट यहां पर कराई गई हैं, यहां और वहां की बात नहीं करी गई है। प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स में खासा ध्यान रखा गया है कि भाई करंट अफेयर्स पे बेस्ड जितने भी प्रॉब्लम आ सकते हैं उनको यहाँ पे रिलेट किया जाए कि बैंक में उन्हीं सब चीजों से सवाल आते हैं। कॉन्सेप्ट पे बेस्ड सारे के सारे प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पर कराए जाएंगे और जितने भी आपके प्रीवियस एग्जाम्स में जितनी सब चीजें आपको बेसिकली कराई गई होंगी उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है कि भाई कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं, किस टाइप के आए हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी यहाँ पर आपको बताए गए हैं। और सबसे बड़ी बात है कि भाई जो मोड ऑफ डिफिकल्टी यहाँ पर रखा गया है वो इजी टू हाई यहाँ पर रखा गया है। तो अगर कोई भी डाउट्स आपके पास हैं, क्वेरीज हैं, टाइम टेबल मैनेज आप नहीं कर पा रहे हो, स्ट्रेस आपको बहुत है तो घबराने की जरूरत नहीं है। आप मुझे अपनी क्वेरीज डिटेल में इस पर्टिकुलर मेल आईडी पर भेज दीजिए। जितने भी रेलेवेंट आपकी क्वेरीज होंगी उनको मैं रिवर्ट जरूर करूंगा और इस टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ना ना भूलें। दोस्तों इसी के साथ मैं यहाँ पर आपसे विदा लेता हूं, मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। इस पर्टिकुलर वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इस पर्टिकुलर सेशन को शेयर आप अपने दोस्तों के साथ जरूर करें।